Friends, welcome to TechersEmpire. आज की इस वीडियो में मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूँ कुछ एमसीक्यू को जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आने वाले एलटी और LECTURER के एग्जाम के लिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, who coin the term Georgian? Who coin the term Georgian? Option आपके पास Edward Mass, Ezra Pound, William Blake और सोरेन क्रिकगार्ड। इसका जो सही आंसर है option number A, Edward Mass. Edward Mass ने ये टर्म कॉइन किया जिसका नाम क्या है आपका? जॉर्जियन। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ इस टर्म की तो जॉर्जियन मूवमेंट आपने नाम सुना होगा। जॉर्जियन मूवमेंट जो कि कौन सी एज का मूवमेंट माना जाएगा, तो आप कहेंगे ट्वेंटी सेंचुरी का मूवमेंट। कौन सी एज का? Twenty century. अगर मैं बात करूँ इसके अदर ऑप्शंस की, जैसा कि आपको दिया है एजरा पाउंड, तो एजरा पाउंड आपको पता है जो कि अपनी एक बहुत ही फेमस वर्क के लिए जाने जाते हैं। कुछ मेट्रो स्टेशन करके इनका एक वर्क है, आपको यदि नाम याद है तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अब मैं बात करता हूँ एजरा पाउंड की, तो एडवर्ड मास मैंने आपको बताया जॉर्जियन पोएट्स करके आपने या जॉर्जियन पोएट्री नाम सुना होगा, ये एक मूवमेंट है। कौन सी सेंचुरी का? ट्वेंटी सेंचुरी का। तो एजरा पाउंड जो हैं वो भी एक मूवमेंट से जुड़ते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं इमेजिज्म। किस नाम से जानते हैं? इमेजिज्म मूवमेंट के नाम से जानते हैं। और इसको फाउंड किसने किया था, इसके इनिशिएटर कौन थे? एजरा पाउंड ही थे। और कब फाउंड किया था? 1912 में फाउंड किया था। ठीक है, तो इमेजिज्म मूवमेंट को फाउंड कब किया गया था? 1912 में फाउंड किया गया था। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ किसकी, एजरा पाउंड की, तो मैंने आपको बता ही दिया। अब आप मुझे उस राइ-, उस इंडियन राइटर का नाम बताइए जिससे एजरा पाउंड या जिसकी हेल्प करी थी एजरा पाउंड ने उनके किसी वर्क के आगे के प्रीफेस को लिखने के लिए। ठीक है, उस इंडियन राइटर का आपने मुझे नाम बताना है। मैं बढ़ता हूँ अगर विलियम ब्लेक की ओर, तो विलियम ब्लेक कौन सी एज के हैं? तुरंत कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे कि विलियम ब्लेक कौन सी एज के बिलोंग करते हैं। विलियम ब्लेक जो कि एक आयरिश राइटर हैं, आपको बताई है, और ये जाने जाते हैं अपनी बहुत ही फेमस पोएम द टाइगर करके पोएम है विलियम ब्लेक की। इसके अलावा इनकी अदर भी पोएम्स हैं, उनके बारे में मैं अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ। तो विलियम ब्लेक कौन सी एज से बिलोंग करते हैं, कमेंट में आपने मुझे बताना है। बात अगर मैं करूँ सोरेन क्रिकगार्ड की, तो सोरेन क्रिकगार्ड जो कि फादर ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म के नाम से जाने जाते हैं। किस नाम से? फादर ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म के नाम, नाम से जाने जाते हैं। और अब मैं जो ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, क्या वर्ड यूज़ करा मैंने? Existentialism, E X I S T E N T I A L I S M, existentialism जो मैंने वर्ड यूज़ करा ये है क्या? ये दरअसल एक क्या है, फिलोसफिकल और लिटरेरी मूवमेंट है। फिलोसफिकल और लिटरेरी मूवमेंट है। कौन सी सेंचुरी का? नाइनटीन सेंचुरी का। तो जो सोरेन क्रिकगार्ड हैं इनको इसी मूवमेंट का फादर माना जाता है। किसको? सोरेन क्रिकगार्ड को। अगर क्वेश्चन आता है कि फादर ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म किसे माना जाता है, तो सोरेन क्रिकगार्ड को। ठीक है, अगर मैं बात कर रहा था अभी नाइनटीन सेंचुरी का ही मूवमेंट है, तो नाइनटीन सेंचुरी में और कौन-कौन से मूवमेंट आते हैं ये अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो, तो मैं नाइनटीन सेंचुरी के मूवमेंट की बात कर रहा था। कौन सी सेंचुरी के? नाइनटीन सेंचुरी के मूवमेंट की बात कर रहा था। तो नाइनटीन सेंचुरी के जो आपके लिटरेरी मूवमेंट्स आते हैं उनमें तो पहला जो आएगा आपका वो आता है आपका रियलिज्म। किसकी बात कर रहा हूँ? रियलिज्म की, R E A L I S M, realism movement आएगा पहला। कौन सी सेंचुरी की? नाइनटीन सेंचुरी की बात हो रही है, तो रियलिज्म मूवमेंट इसमें आएगा। और जो दूसरा मूवमेंट इसमें आएगा वो आएगा आपका कौन सा?
Symbolism movement, S Y M B O L I S M, symbolism movement आएगा। और जो तीसरा इसमें आएगा वो आएगा आपका naturalism movement, N A T U R A L I S M, naturalism movement आएगा। और इसके साथ साथ जो अभी मैंने जिसकी बात करी थी एग्जिस्टेंशियलिज्म, एग्जिस्टेंशियलिज्म भी नाइनटीन सेंचुरी का ही मूवमेंट है। और मैंने अभी आपको बताया कि फादर ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म मूवमेंट किसको बोला जाता है, सोरेन क्रिकगार्ड को बोला जाता है। किसको बोला जाता है? सोरेन क्रिकगार्ड को बोला जाता है। और सिंबलिज्म मूवमेंट आपको पता ही होगा, जो आपका नेचुरलिज्म मूवमेंट है ये यूरोपियन राइटर्स के बीच का एक मूवमेंट माना जाता है। कौन सा? नेचुरलिज्म मूवमेंट। ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत इसमें फ़िलहाल नहीं है। और जो नाइनटीन सेंचुरी में जो मेन इंपॉर्टेंट वर्क हुए थे वो एक तो आपका ऑक्सफोर्ड मूवमेंट भी आता है। कौन सा? ऑक्सफोर्ड मूवमेंट, ये भी आपका नाइनटीन सेंचुरी का ही मूवमेंट है। इसका जो दूसरा नाम है वो आपका Tractarian movement, Tractarian movement, Tractarian movement इस सेंचुरी के जो ये आपका मूवमेंट है ऑक्सफोर्ड मूवमेंट, उसका दूसरा नाम है ट्रैक्टेरियन मूवमेंट। ठीक है लर्नर्स, आपको ये छोटी-छोटी चीज़ें सुनने में भले ही बोर लग सकती हैं, लेकिन इनसे क्वेश्चंस किए जा सकते हैं, क्योंकि यूकेएसएससी का कुछ पता नहीं है कि वो क्वेश्चंस कहाँ से उठा दे। स्पेशली अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो मतलब, अ, क्वेश्चंस इतने बेसिक होंगे, आपको सुना जैसे तो सब लगेगा। अब वो इसे पूछ क्या देगा कि ये जो ट्रैक्टेरियन मूवमेंट है ये कौन से कंटिनेंट, ये कौन से कंटिनेंट के राइटर के लिए था या ये कौन सी कंट्री के राइटर के लिए था। अभी आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप इसको डीप एनालिसिस करें, इसको सर्च आउट करें कि इसमें जैसे मैंने अभी आपको बताया कि वो यूरोपियन राइटर्स के लिए था, तो ऐसी जो आपका ऑक्सफोर्ड मूवमेंट है, क्या ये ऑक्सफोर्ड रिफॉर्मर्स के द्वारा लाया गया, क्या ये ऑक्सफोर्ड स्कॉलर्स के द्वारा लाया गया, क्या ये जो वहाँ पे एंग्लिकन चर्च में जो क्लर्जी वगैरह पादरी वगैरह होते थे उनके द्वारा लाया गया। कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएंगे। बस मैंने आपको एक ब्रीफ सी इंटू आपको आ, वो दिया, आइडिया दिया कि नाइनटीन सेंचुरी में क्या-क्या मूवमेंट हुए। एक तो आपका ऑक्सफोर्ड मूवमेंट मैंने आपको बताया, और दूसरा मैंने आपको एग्जिस्टेंशियलिज्म बताया, और तीसरा मैंने आपको रियलिज्म बताया। और इसी के साथ साथ एक और वर्क जो नाइनटीन सेंचुरी में माना जाता है वो माना जाता है 1848। और ये 1848 में हुआ क्या, हुआ क्या था, एक ग्रुप फाउंड हुआ था, आपने उसका नाम मुझे बताना है, और उस ग्रुप का लीडर किसे माना जाता है वो भी आपने मुझे बताना है। ठीक है, अगर हम बात करता हूँ, अब मैं फिर से क्वेश्चन पे आता हूँ, तो क्वेश्चन पे अगर मैं आऊँ तो एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ जा रहा हूँ, मैं आपको हिंट दे रहा हूँ कि एजरा पाउंड, इन्होंने 1912 में एक ग्रुप फाउंड किया था, उसका नाम आपने मुझे बताना है, किसने, एजरा पाउंड ने। और एजरा पाउंड से कौन से राइटर, वो तो मैंने आपसे पूछ दिया, वो भी आप मुझे बताएंगे। और चलिए बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who is known as the father of existentialism, who is known as the father of existentialism. तो फादर ऑफ एग्जिस्टेंशियलिज्म के नाम से हम किसको जानते हैं ये आपने मुझे बताना है। और आपके सामने क्वेश्चन ये है कि who is known as the father of existentialism. Option है आपके पास Soren Kierkegaard, William Blake, Ruskin Bond और रडियार्ड किपलिंग। तो जिसका सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, अभी मैंने आपको बताया था सोरेन क्रिकगार्ड इसका सही आंसर है। अगर मैं बात करता हूँ विलियम ब्लेक की, आपको पता ही है कौन सी ए से बिलोंग करते हैं, कमेंट में आपने मुझे बताना है। अभी मैं आपको विलियम ब्लेक के बारे में कुछ और भी फैक्ट बताता हूँ। रस्किन बॉन्ड जिनके बारे में हमने कल पढ़ा है, इनका बर्थ कब हुआ था, 1934 में। और इसके साथ साथ रस्किन बॉन्ड को जो पहला प्राइज़ मिला था the room on the roof के लिए मिला था इनको पहला प्राइज़, उस प्राइज़ का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड और पद्म भूषण और पद्म विभूषण अवार्ड भी इनको मिले हैं। कौन सा अवार्ड, या मैं आपसे कहूँ कि कौन सी पिक्चर, उस पिक्चर का नाम क्या है जो कि इनके एक novel the flight of pigeons पे बेस्ड है, उस पिक्चर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। एक और नोवल पे बेस्ड इनकी एक पिक्चर बनी थी, उसका भी नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आपने सब पढ़ा है, बस आपको रिवाइज करने की जरूरत है, वो आप कमेंट के माध्यम से मुझे रिवाइज करके बताएंगे। रडयार्ड किपलिंग, कल आपने इसके बहुत ही अच्छे अच्छे वर्क्स पढ़े थे रडयार्ड किपलिंग के, तो कौन सी एज से बिलोंग करते हैं अगर मैं पूछूंगा तो आपका आंसर मुझे मिल जाना चाहिए तुरंत। तो रडयार्ड किपलिंग जिनको हमने पढ़ा था कौन सी एज में, विक्टोरियन एज में हमने इनको पढ़ा था। और मैंने आपसे पूछा था कि रडयार्ड किपलिंग ये एक इंडियन राइटर हैं या एक अमेरिकन राइटर है, आपने मुझे कमेंट में बताना है, तो आपने बताया नहीं था किसी ने। तो मैं आपको बता दूं जो रडयार्ड किपलिंग है ये वैसे इनके जो ज़्यादातर वर्क हैं वो आपके यहाँ इंग्लैंड में ही लिखे गए हैं, ब्रिटिश राइटर हैं, ब्रिटिश राइटर ही कंसिडर किए जाते हैं, लेकिन इनका बर्थ कहीं और हुआ था, वो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इनका बर्थ कहाँ हुआ था। ये अपने एक्शन पैक्ड नैरेटिव नॉवेल्स के लिए जाने जाते हैं, कौन, Rudyard Kipling, action packed narrative poems के लिए। और आपको पता है हमने कल एक द गेंगू करके इनकी एक पोएम पढ़ी थी, द गेंगू, ठीक है, ये हमने इनकी पोएम पढ़ी थी। इसके साथ साथ हमने रडयार्ड किपलिंग के और भी वर्क किए थे। अगर मैं आपको रिवाइज कराना चाहूँ तो ये रहे रडयार्ड किपलिंग के वर्क जो हमने कल पढ़े थे। ये हमने पढ़ा था कि एक्शन पैक्ड नैरेटिव पोएम्स कौन लिखते थे, रडयार्ड किपलिंग। दूसरा हमने जाना था कि who wrote the poem Gunga Din, तो गंगा डीन पोएम भी किसने की थी भाई, रडयार्ड किपलिंग ने लिखी थी। इसके बाद अगर मैं बात करूँ ये वाले क्वेश्चन की, the poet who remained unpublished his own century, इसका आंसर तो कुछ और था और आप मुझे कमेंट बॉक्स में अभी इसका आंसर भी बताएंगे तुरंत। तो जो विलियम ब्लेक के बारे में जो बहुत ही स्ट्राइकिंग फैक्ट है वो ये है कि ये, ये यूनिक क्यों है, क्योंकि ये अपनी पोएम को इनग्रेव्ड किया करते थे, E N G R A V D, engraved किया करते थे बजाय प्रिंटिंग के। ये प्रिंटिंग करने के बजाय अपने पोएम, अपनी पोएम्स को इनग्रेव करना पसंद करते थे। अगर मैं इनकी फेमस वर्क की बात करूं तो आपको पता होगा सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, कौन सा, सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस करके इनका एक वर्क है जो कि 1789 में आया था। इसके साथ साथ सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस जो कि 1794 में आया था, सॉन्ग ऑफ इनोसेंस और सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस जो कि 1789 और 1794 में आए थे। अब आप मुझे बताएंगे कि जो सॉन्ग ऑफ इनोसेंस और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस ये दोनों इनके कौन से कलेक्शन में पब्लिश हुए थे, ठीक है। इसके साथ साथ इनका एक बहुत ही फेमस वर्क है जिसको हम लोग जानते हैं किस नाम से, the French revolution. The French revolution करके भी इनका एक वर्क है। अब ये द फ्रेंच रिवॉल्यूशन इनकी नोवेल है या पोएम है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, चाहे आप गूगल से देख के बताएं या किसी से भी देख के बताएं। बात मैं अगर करूँ रस्किन बॉन्ड की मैंने बात करी थी, रडयार्ड किपलिंग की मैंने बात करी थी, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who wrote the historical novel Esmond, who wrote the historical novel Esmond. Option है आपके पास थॉमस हार्डी, विलियम मेकपीस या थाकरे या शार्लोटी ब्रोंटे। तो जो आपकी इजमोंड है ये इजमोंड नोवेल किसने लिखी थी?
विलियम मेकपीस ठाकरे ने लिखी थी। किसने? विलियम मेकपीस ठाकरे ने ये नोवेल लिखी थी, इजमोन नोवेल। ये इनकी एक ही मात्र हिस्टोरिकल नोवेल है। और विलियम मेकपीस ठाकरे का एक बहुत ही फेमस वर्क है जिसका नाम आपने सुना होगा, वैनिटी फेयर। क्या नाम है? वैनिटी फेयर। इसके साथ साथ वर्जियंस करके मैंने आपको एक वर्क लिखाया था, वर्जियंस करके इनका एक वर्क लिखाया था। अच्छा ये बताइए कौन सा ऐसा पोएट है जो कि आपका वेजिटेरियन मूवमेंट से जुड़ा है? अभी मुझे वर्जियन से याद आया कि वेजिटेरियन मूवमेंट से जुड़े हुए पोएट का आप मुझे नाम बताएंगे, ठीक है। तो बढ़ता हूँ अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और शार्लोटे ब्रोंटे और इमिली, एमिली ब्रोंटे के बारे में कल मैंने आपको सीजे करके याद कराया था, यानी शार्लोटे ब्रोंटे ने कौन सी नोवेल लिखी कमेंट बॉक्स में बताइए, और कब लिखी उसका ईयर भी दोबारा रिवाइज करिए, ठीक है। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Who talked about the theory of evolution, who talked about the theory of evolution, ठीक है, या आप इवोल्यूशन जो भी पढ़ना चाहें। ऑप्शन है आपके पास Charles Darwin, Queen Victoria, Rudyard Kipling, Thomas Hardy. इसका जो सही आंसर है थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन किसने दी थी? चार्ल्स डार्विन ने। अच्छा ये बताइए थ्योरी ऑफ एम्पेरिसिज्म किसने दी थी, ठीक है, वो आपके जैकोबियन एज के राइटर हैं, तुरंत बताइए। अगर मैं बात करता हूँ चार्ल्स डार्विन की, तो ये भी कौन सी एज से बिलोंग करेंगे? चार्ल्स डार्विन कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। और चार्ल्स डार्विन की आपने भी थ्योरीज पढ़ेंगे साइकोलॉजी में भी। बात करूँ किसकी, क्वीन विक्टोरिया की, तो कल मैंने आपको बताया था क्वीन विक्टोरिया वो पहली मोनार्च हैं जिनका सबसे लंबे समय तक शासनकाल रहा, 64 ईयर्स तक, ठीक है। क्वीन विक्टोरिया की बात होगी और रडियार्ड किपलिंग भी, ये सभी राइटर कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? विक्टोरियन एज से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चार्ल्स डार्विन भी कौन सी एज से बिलोंग करेंगे? विक्टोरियन एज से बिलोंग करेंगे। अब आप मुझे चार्ल्स डार्विन का ये बताइए, क्या ये रोमांटिक एज में पैदा हुए थे या ये विक्टोरियन एज में ही पैदा हुए थे? किसकी बात हो रही है? चार्ल्स डार्विन की। फिर से क्लियर कर दूँ, चार्ल्स डार्विन कौन सी एज से बिलोंग करते हैं? रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, who is the poet who engraved his poems institute of printing them. यहाँ पे इंस्टीट ऑफ प्रिंटिंग देम होगा, यहाँ पे इंस्टीट ऑफ प्रिंटिंग देम होगा, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूँ इस क्वेश्चन के आंसर की, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा मैंने आपको बता भी दिया, तो जो इसका सही आंसर है वो है आपका कौन सा? William Blake. क्या आंसर है इसका सही आंसर? William Blake. Blake की अगर मैं डेट ऑफ बर्थ की बात करूं तो ब्लेक का जो बर्थ माना जाता है 1757 से लेके 1827 तक इनका लाइफ स्पान माना जाता है। ये पूछा भी गया है, 1757 से लेके 1827 तक का इनका लाइफ स्पान माना गया है। आपसे मैंने पूछा है कि विलियम ब्लेक कौन सी एज से बिलोंग करते हैं, कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताएंगे। और यार मैं बस एक रिक्वेस्ट करूंगा, जितने भी आप लोग व्यूअर्स हैं, मतलब जितने इस वीडियो को देख रहे हैं, आप ही हल्का सा लाइक का बटन तो आप प्रेस कर ही दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत इनको बनाने में लगती है। अभी भी आप देख रहे हैं मैं अभी भी इनको एडिट कर रहा हूँ, ठीक है। तो यार यहाँ पे आपका ईगो नहीं आना चाहिए कि मैं इसको लाइक कर रहा हूँ या मैं इसको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है ना। इससे कुछ फ़ायदा नहीं है, आप खुद भी वीडियो बना के देख सकते हैं। ये सेम वैसे ही है जैसे आप फेसबुक चलाते हैं, ठीक है। तो चलिए आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए यार। और उतना एडिटिंग का टाइम नहीं है कि मैं यहाँ पे सब्सक्राइब का अलग से बेल दबाऊँ या मैं उतनी चीज़ें करूँ, इस चीज़ को आप लोग प्लीज़ समझिए। और तभी मैं रात को वीडियो बना के अपलोड करता हूँ ताकि आप लोगों को सुबह दिख जाएँ बस, ठीक है।
और टाइम जैसा आपका वैसा ही हमारा भी है। तो लाइक और शेयर आप ज़रूर करिए, शेयर करेंगे तो अच्छा होगा, आपके लिए और क्वालिटेटिव वीडियोज़ लाई जाएंगी इसी चैनल के माध्यम से। तो मैंने अभी तक आपको एक्सप्लेन करा था विलियम ब्लेक के बारे में। S T Coleridge, Samuel Taylor Coleridge इनका पूरा नाम है। और एस टी कॉलरिज कौन सी इससे बिलोंग करते हैं तुरंत आप मुझे बताएंगे। मैं आपको बता दूं कि एस टी कॉलरिज आपके रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं और जो कि जाने जाते हैं अपनी बहुत ही फेमस पोएम क्रिस्टाबेल के लिए। और इसके साथ साथ इनकी एक और पोएम है कुबला खान। कौन सी पोएम है? कुबला खान। कौन सी पोएम है? कुबला खान। इनकी बहुत ही फेमस पोएम है कुबला खान। किसकी? एस टी कॉलरिज की। और ये इनकी इनकम्प्लीट पोएम है, ठीक है, इनकम्प्लीट पोएम है। अच्छा ये बताइए कुबला खान के अलावा इनकी कौन सी दूसरी इनकम्प्लीट पोएम है? ऐसा भी पूछा जाता है कभी-कभी कि इनमें से कौन सा वर्क इनका इनकम्प्लीट है इस राइटर का। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, कुबला खान एक वर्क मैंने आपको बता दिया, दूसरा कौन सा वर्क एस टी कॉलरिज का इनकम्प्लीट माना जाता है? इसके साथ साथ the ancient mariner भी इनका एक बहुत ही फेमस वर्क है। और एंशिएंट मारिनर है क्या? ये ओड है या एक सोनेट है? तुरंत बताएंगे आप मुझे। और बाकी एक बहुत ही इनका फेमस वर्क है जिसको हम लोग बायोग्राफिया लिटरेरिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसको हम लोग इनका बहुत ही most critical work of Coleridge कहा जाता है इसको, बायोग्राफिया लिटरेरिया को। अगर मैं बात करूँ किसको, लॉर्ड बायरन की, तो लॉर्ड बायरन जो कि जाने जाते हैं अपने बहुत ही फेमस वर्क, क्या नाम है जिसका? डॉन जुआन। डॉन जुआन है लॉर्ड बायरन के बहुत ही फेमस वर्क का नाम। और इसके साथ साथ Childe Harold Pilgrimage, Childe Harold Pilgrimage भी इनके बहुत ही फेमस वर्क का नाम है, लॉर्ड बायरन के फेमस वर्क का नाम। अभी लॉर्ड बायरन कौन सी एज से बिलोंग करते हैं ये अभी कभी हमें कंफ्यूज करता है। तो ये लॉर्ड बायरन जो है ये भी आपके रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं। I think don Juan किसी और का वर्क है, जहाँ तक मुझे ध्यान नहीं आ रहा है। डॉन जुआन किसका वर्क है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अ, तो ये रही इन राइटर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, how many cantos are there in Don Juan. ये क्वेश्चन आ गया कि डॉन जुआन में कितने कैंटोज हैं। तो डॉन जुआन में कितने कैंटोज हैं? अ, तो इसका जो सही आंसर होगा sixteen, twenty two, twenty one, five. और फाइव कैंटोज किसमें है? I think Rape of the Lock में है। तुरंत बताइए कि रेप ऑफ the lock में कितने कैंटोज हैं। तो जो इसका सही आंसर है वो option number A, how many cantos are there in Don Juan, option number A sixteen इसका सही आंसर है। और आप मुझे बताएंगे कि फाइव कैंटोज कौन से वर्क में है, ठीक है। मैं फिर से पूछ रहा हूँ कि फाइव कैंटोज कौन से वर्क में है और रेप ऑफ the lock में कितने कैंटोज हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और ट्वेंटी टू से आपको कुछ याद आना चाहिए कि नाइनटीन ट्वेंटी टू में कुछ घटना हुई है, कोई बहुत ही फेमस वर्क पब्लिश, पब्लिश हुआ है। ऐसे आप कोरिलेट करके अगर चीज़ों को पढ़ें तो याद करने में आसानी होगी, ठीक है। डॉन जुआन जहाँ तक मुझे अभी भी कंफ्यूज हो रहा है, शायद ये एस टी कॉलरिज का ही वर्क है डॉन जुआन। और ये शायद, अच्छा ये आप मुझे बताएंगे कि जो आपकी, अ, डॉन जुआन वर्क तो है किसी का, ये किसी का अनफिनिश्ड भी नॉवल है, अनफिनिश्ड नॉवल भी हम इसको कहते हैं, लेकिन है किसका आप मुझे कंफर्म करके बताइए, क्योंकि, अ, आप भी लिटरेचर के स्टूडेंट हैं तो आप इस बात को समझेंगे कि, कि कन्फ्यूजन तो बना रहता है। अ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, in which place P B Shelley wrote To the West Wind, To a Skylark, Protheus Unbound. ये जो वर्क थे पी बी शैली ने कौन से स्थान पे लिखे थे? इंग्लैंड में लिखे थे, इटली में लिखे थे, यूके या यूएस में लिखे थे? पी बी शैली, ये यहाँ पे गलत प्रिंट हुआ है, तो इंग्लैंड में लिखे थे, इटली में लिखे थे। तो चलिए अब मैं यहाँ से प्रोसीड करूँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में, काफ़ी लंबी वीडियो बन चुकी है। और गाइस प्लीज़ आप लाइक करें, ठीक है। खुद समझिए आप इन चीज़ों को इतना डेटा दिमाग में रख पाना और विदाउट एनी हेल्प के आपको यहाँ पे प्रोसीड करना it's very tough, आप भी बना के दे सकते हैं। तो thank you यार, और लाइक करिए और शेयर करिए आप, ठीक है।